काल के गाल में समा कर वापस लौटे थे अमजद खान एक हादसे ने तवाह कर दे कबबर की बनी बनाई पहचान नमस्कार दोस्तों मैं अजद वेदी 108 इमिनाटेट लीड इंडिया में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ कितने आदमी थे डियलाग से मसूर हुए पॉली बुड की एक्टर अमजद खान आज भी लोगों के दिलों में बसे हुए हैं यू तो उन्होंने कई फिल्मों में काम किया था लेकिन जिक्र जब भी उनका होता है तो जुबा पर गबबर सिंग का नाम जरूर आता है गबर सिंग का रोल निभा कर वो हिंदी सिनेमा के तिहास में सबसे फेमस बिलियन बन गए थे अमजद खान का निधन आज के ही दिन 27 जुलाई 1992 को हुआ था अमजद खान ने गबर सिंग का लामा ऐसे कई किरदार निभाय जिन को भुलाया नहीं जा सकता हर कोई आज भी उन्हें दिल से याद करता है अमजद खान अमिताब बच्चन के साथ फिल्म दे ग्रेट गेंबलर में काम कर रहे थे उस वक्त उनके साथ एक ऐसा हदसा हुआ जिन्होंने इंडिस्ट्री को हिला कर रख दिया इस फिल्म की सूटिंग गवा में होने थी और उसी के लिए अमजद खान अपने परिवार के साथ गवा के लिए रवाना हुए थे लेकिन रास्ते में उनकी गाड़ी का एकसिडेंट हो गया जिसमें अमजद खान को काफी चोट आई कहा जाता है इस हादसे में अमजद खान की 13 पसलियां तोट गए थी डाक्टर्स को उनका उपरेशन करना पड़ा इस मुश्किल हालात में अमिता बच्चन उनके परिवार के मदद के लिए आगए आये थे एकसिडेंट के बाद अमजद खान का बुरा दौर ही सुरू हो गया और उनका वज़न बढ़ना सुरू हो गया देखते ही देखते बढ़ते वज़न के चलते अमजद खान की हालत इतनी खराब हो गई कि वो कुमा में चले गए वहीं उसके बाद साल 1992 में 17 जुलाई की रात को हार्ट अटैक के करण अमजद खान इस दुनिया को अलविदा कह गए एक इंटर्विव में अमजद खान की पतनी शैला खान ने बताया कि अकसर अमजद कहते रहते थे कि मैं यूँ ही पांच मिनट में चला जाऊंगा किसी को पता भी नहीं चलेगा और ना ही किसी के सेवा का इंतजार करूँगा ना किसी से सेवा करवाऊंगा और हुआ भी येसा ही आज उनकी डिथ एन्वर्सरी पर सभी उन्हें याद कर रहे हैं तो दोस्तों बने रहे हैं आप हमारे साथ हमारे चैनल के साथ ऐसे ही लाइक, सेर, सब्सक्राइब करते रहे हैं ताकि हम आपको आप एक से एक रोचक खवरों को लगातार पहुचाते रहें धन्यवाद